ये सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार, आई होप पढ़ाई मस्त रही आपके एंड पे। And sir last chapter of customs पे हम आ गए हैं sir, exemptions, refunds and audit, chapter number 33। आइए सरकार, सबसे पहली बात सेक्शन 25 बोलता है क्या, एग्जेम्पशन। सर जैसा हमने GST के अंदर पढ़ा है पावर टू ग्रांट एग्जेम्पशन, वही सेक्शन ये है सेक्शन नंबर 25 customs का। सर सेक्शन 11 था कहां पर, सीजीएसटी एक्ट में। सर सेक्शन नंबर 6 था आईजीएसटी एक्ट में, और सेक्शन नंबर 25 है customs का। सर गवर्नमेंट के पास पावर है सर कि वो चाहे तो इन पब्लिक इंटरेस्ट अगर उनको लगता है किसी भी गुड्स पर customs एग्जेम्प्ट करना चाहिए, they can grant the exemption. Exemption में भी पार्शियल और फुल, इट में भी कंडीशनल और unconditional. And sir exemption may be given by way of issue of notification और order. Notifications are issued in general and every eligible assessee can take the benefit of notifications. And sir orders are given in special circumstances in for specific cases, तो जिनके लिए वो ऑर्डर एप्लीकेबल है उनके लिए वो बेनिफिट ले सकते हैं। एंड सर ऑर्डर हो या नोटिफिकेशन हो, both are applicable from the date of issue unless otherwise specified. And sir ध्यान दीजिएगा, अगर किसी भी एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन या ऑर्डर में कोई क्लेरिफिकेशन चाहिए तो गवर्नमेंट विद इन 1 ईयर एक एक्सप्लेनेशन ऐड कर सकता है टू क्लेरिफाई द इशू। पर हाँ, वो क्लेरिफिकेशन है इसलिए it will have a retrospective effect, मतलब it will be considered as if it is the part of the original notification या ऑर्डर। Clear, done. अब ये जो मैंने पढ़ाया ना आपको बेटा, ये GST हो, आईजीएसटी एक्ट हो, सीजीएसटी एक्ट हो या customs, एब्सोल्युटली सेम है सर। हाँ ध्यान देना, अगर किसी पर्सन ने, अब ये पॉइंट एक्स्ट्रा कस्टम के लिए, अगर किसी पर्सन ने कोई गुड्स इंपोर्ट किया है और सर उस पर customs का अमाउंट कितना है, up to rupees one up to rupees one hundred है, तो customs एग्जेम्प्ट है सर। सर कस्टम 100 रुपए तक का कस्टम एग्जेम्प्ट क्या है बेटा। अच्छा सर ध्यान देना बेटा, अगर कोई गुड्स आपने स्मगल किया है बेटा और अगर वो गुड्स एग्जेम्प्टेड गुड्स है, एम अंबालाल एंड कंपनी का जजमेंट था बेटा, अगर उसने स्मगल गुड्स इंपोर्ट किए और वो पकड़ में आ गए तो ऐसे केस में एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा और जो रेट ऑफ ड्यूटी टैरिफ में लिखा वो रेट से कस्टम लगेगा। अगर अच्छा टैरिफ में नील, नील रेट लिखा है एनआईएल सर या जीरो लिखा है तो बात अलग है, तो ऐसे केस में कोई टैक्स नहीं लगेगा। अदरवाइज टैरिफ में जो रेट लगे, लगा लिखा है वो लग जाएगा। नोटिफिकेशन के थ्रू जो एग्जेम्पशन दे रखा वो एप्लीकेबल नहीं होगा in case of smuggled goods. आइए एक सेक्शन में 25 सबसेक्शन 4 ए बोलता है क्या, अगर कभी भी किसी गुड्स पर कंडीशनल एग्जेम्पशन दिया हुआ है तो वो कंडीशनल एग्जेम्पशन जिस दिन से नोटिफिकेशन दिया उसके 2 साल के बाद जो 31 मार्च आने वाला है तब तक ही वैलिड रहेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगा, अनलेस इससे पहले ही अगर गवर्नमेंट ने इसको विड्रॉ कर लिया, चेंज कर लिया तो बात अलग है सर। आइए बच्चों, sir customs import of goods at concession rate of duty और for specified end use rules 2022। Sir simple सी बात है, मान लो प्लास्टिक पे customs एग्जाम किया, अगर वो मार्कर बनाने में काम आया तो क्लियर। अगर इस तरह का एंड यूज बेस्ड EXEMPTION दे रखा है, या आपने सर कोई दवाई इंपोर्ट करी है, ड्रग्स इंपोर्ट किया जो आप केवल पर्टिकुलर किसी स्पेसिफाइड लोगों को ही सप्लाई कर सकते हो फॉर स्पेसिफाइड पर्पज, क्लियर। तो रेस्ट्रिक्टेड गुड्स इस तरह के जो होते हैं वहां पर सर आपने इंपोर्ट तो कर लिया, अब उसके बाद कंट्रोलिंग कैसे करेगा डिपार्टमेंट, उसके लिए रूल्स दे रखे हैं, ये प्रोसेसर के थ्रू कंट्रोल हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मेरी फैक्ट्री, मेरा सर जो गोडाउन है वो है उदयपुर राजस्थान में, और सर मैंने इंपोर्ट किया कस्टम पोर्ट, कस्टम पोर्ट कहाँ बेटा, मुंबई से। अब मुंबई के कस्टम पोर्ट वाले ने गुड्स को अगर क्लियर कर दिया गिविंग दिस एग्जेम्पशन, अब सर बाद में जाके मैंने उस पर्टिकुलर यूज के लिए, जिस यूज के लिए वो एग्जेम्पशन दे रखा था, वो बेनिफिट दे रखा था, उस यूज में यूज नहीं लिया तो क्या कंट्रोल होगा सर, उसके लिए रूल दे रखे हैं। रूल नंबर टू बोलता है सर ये रूल कहाँ अप्लाई होगा, जहां पे जिन भी जिन भी नोटिफिकेशंस में, जिन भी रूल्स में इन रूल्स का ऑब्जर्वेशन के लिए बोला होगा वहां ये रूल अप्लाई होंगे। रूल अप्लाई कब होते हैं सर, अगर कोई स्पेसिफाइड गुड्स अपने स्पेसिफाइड एंड रेसिपिएंट के लिए ही यूज होने हैं सर वहां पर। सेकंड थिंग, अगर आपने कोई गुड्स जैसे प्लास्टिक इंपोर्ट किया और उसे मार्कर बनाया, एंड यूज मार्कर किया, तो ही प्लास्टिक पे कस्टम एग्जेम्प्ट है। इस तरह के जो एग्जेम्पशन होते हैं वहां पे ये रूल्स अप्लाई होंगे। अब सर ये डेफिनेशन दे रखी है, ठीक है सर। अब आइए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, importer to give one time prior information. सरकार देना सारा ऑनलाइन हो गया है सर, आप कस्टम पोर्टल पे जाएंगे, कस्टम पोर्टल मतलब वही सर, ओ भाई isgate dot G O V dot in, वहां जाएंगे, वहां पे आप, आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, फॉर्म नंबर IGCR वन। सर IGCR वन में आपको अपनी कंप्लीट इंफॉर्मेशन सबमिट करनी पड़ेगी। सर क्या क्या, आपका नाम, एड्रेस, अगर जॉब वर्कर है साथ में तो जॉब वर्कर का नाम, एड्रेस, देन कौन से गुड्स आप परचेज करना, आ, कौन से गुड्स आप प्रोड्यूस करते हो, आप क्या प्रोसेस अंडरटेकन करते हो, अच्छा you may be service supplier also बेटा, क्लियर। कौन से गुड्स आप इंपोर्ट करने वाले हो, उसका इनपुट आउटपुट रेशियो क्या है, कौन सा नोटिफिकेशन एप्लीकेबल है, आपकी आउटपुट सर्विस क्या है सर, कौन सा आ, सर प्रीमाइसेस जहाँ पे आप यूज करने वाले हो इन गुड्स को, देन एंड यूज रेसिपिएंट कौन होंगे, उसके पर्टिकुलर्स, उसके डिटेल्स देना पड़ेगा आपको। जैसे ड्रग इंपोर्ट किया है किसी पर्टिकुलर दवाई मैन्युफैक्चरर को सप्लाई करने के लिए बेटा, तो ही ड्रग का इंपोर्ट अलाउ है, अदरवाइज अलाउ नहीं है। तो ऐसे केस में वो एंड यूज रेसिपिएंट को उसकी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, एंड किस पोर्ट से आपको इंपोर्ट करना है उस पोर्ट के पोर्ट का इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। जैसे मैं उदयपुर में हूं बेटा, तो उदयपुर का जुरिस्डिक्शनल कस्टम ऑफिसर जो होगा उसको ये सारी इंफॉर्म, सर मैं उस जुरिस्डिक्शन में बेटा, पर मेरे को इंपोर्ट कहां से करना है, मुंबई पोर्ट से, तो मुंबई पोर्ट का इंफॉर्मेशन मैं इसमें इंसर्ट करूंगा। अब ये सर मैं IGCR वन फॉर्म फिल करूंगा और सबमिट करूंगा कस्टम पोर्टल पे, क्लियर। जब मैं ये सबमिट कर दूंगा तो मेरे को एक आईएन नंबर इशू हो जाएगा, मेरे को एक आइडेंटिफिकेशन नंबर इशू हो जाएगा, import of goods at concession rate of duty identification number मेरे को इशू हो जाएगा। हाँ, अगर ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने फर्निश करी उसमें कुछ चेंज हुआ तो सर IGCR वन फॉर्म फिल करके वापस मैं इन्फॉर्मेशन अपडेट कर सकता हूं। प्लस मेरा जो जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर है एसीडीसी, उदयपुर के जुरिस्डिक्शनल एसीडीसी जो है customs के, वहां जाके मेरे को एक कंटिन्यूटी बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। सर उस बॉन्ड में मैं अंडरटेकिंग दूंगा कि जिस गुड्स को मैं इंपोर्ट कर रहा हूं, जिस पर्पस के लिए वो अलाउ किया गया है उसी पर्पस में मैं काम लूंगा, किसी और पर्पस में काम नहीं लूंगा। और किसी और पर्पस के लिए काम लिया तो you can recover the amount of exemption from me along with interest and penalty. और अगर रेस्ट्रिक्टेड गुड्स जैसे ड्रग्स इंपोर्ट किया, ड्रग्स किसी पर्टिकुलर पर्सन को सप्लाई करने थे, वहां मैंने मिसयूज किया, तो ऐसे केस में जो वैल्यू ऑफ गुड्स है उतना मेरे पे पेनल्टी चार्ज हो सकता है। ये मैं बॉन्ड में लिखूंगा बेटा, क्लियर। ये मैं वो पे करना पड़ेगा अलॉन्ग विद इंटरेस्ट। अब सर जो EXEMPTION मेरे को मिला वो EXEMPTION अगर विड्रॉ होता है, अगर मैंने अगर मिसयूज किया तो, तो EXEMPTION.
सर जितना मेरे को मिला था उस पर मेरे को एग्जेम्पशन तो गवर्नमेंट को पे करना ही करना है, प्लस इंटरेस्ट कब से, जिस दिन से मैंने कस्टम क्लियरेंस करा था वहां से लेके जब मैं कस्टम पे करूंगा तब तक का मेरे को इंटरेस्ट 15% पर एनम पे करना पड़ेगा। ये मैं बॉन्ड में लिखूंगा बच्चों। क्लियर डन। सरकार अब प्रोसीजर टू बी फॉलोड क्या है? अब सर जब भी मेरे को गुड्स इंपोर्ट हुआ है तो वन टाइम मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी, मैंने बॉन्ड साइन कर दिया बेटा। क्लियर, ये वन टाइम इन्फॉर्मेशन दे दिया, मैंने आईएन नंबर ले लिया, मैंने बॉन्ड साइन कर दिया। अब क्या होगा सर, अब जब भी मेरे को गुड्स इंपोर्ट करना होगा सर, मुंबई पोर्ट से इंपोर्ट करना फॉर एग्जांपल, तो मैं अपनी बिल ऑफ एंट्री में अपना आईएन नंबर लिख दूंगा बेटा मैं। क्लियर, जो मैंने ऑलरेडी आईजीसीआर 1 फाइल करके मैंने आईएन नंबर जनरेट किया वो आईएन नंबर लिख दूंगा, प्लस मेरा बॉन्ड जो मैंने साइन किया डिपार्टमेंट का उसका bond number, running bond account number भी लिख दूंगा। उससे क्या होगा, जो कस्टम पोर्ट पे ऑफिसर उसको ऑटोमेटिक पता पड़ जाएगा कि हाँ साहब इसने आईजीसीआर 1 फाइल किया हुआ, उसने ये एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन इसको क्लेम करना है या ये ड्रग से इसको अलाउड है इंपोर्ट के लिए क्योंकि इस पर्टिकुलर यूज के लिए यूज करेगा, इसने बॉन्ड भी साइन किया हुआ, तो ऐसे केस में that custom officer of custom port Mumbai port वो अलाउ कर देगा गुड्स का removal giving this exemption. Clear, वो एग्जेम्पशन देके मेरे को गुड्स अलाउ कर देगा, आंसर मैं गुड्स लेके आ जाऊंगा। क्लियर डन। अच्छा, जितनी वैल्यू ऑफ गुड्स का आ, मैंने जितना एग्जेम्पशन मैंने क्लेम किया है कस्टम का उतने अमाउंट से मेरा बॉन्ड क्या हो जाएगा सर, डेबिट हो जाएगा बेटा, रनिंग बॉन्ड अकाउंट, बॉन्ड अकाउंट ना बच्चा, इसलिए सर रूल नंबर 6 बोलता है क्या, इंपोर्टर मेंटेन रिकॉर्ड। जब भी मेरे पास गुड्स आएगा मेरे को उसका प्रॉपर रिकॉर्ड रखना पड़ेगा। सर कितनी quantity and value of the goods मैंने इंपोर्ट किया है, उसमें से कितना कितना गुड्स सर आ, मैंने इंपोर्ट कितना किया है, मेरे रिलेवेंट प्रेमाइसेस में कितना रिसीव हुआ, देन कितना मैंने गुड्स यूज किया, कन, मतलब कंज्यूम कितना हुआ, जॉब वर्कर का कितना भेजा, अपनी दूसरी यूनिट में भेजा तो कितना यूनिट भेजा है, कितना आउटपुट गुड्स बन गया है। क्लियर सर, कितना गुड्स मैंने री एक्सपोर्ट किया है, कितना गुड्स मैंने वेस्टेज हुआ है, कितना गुड्स मैंने रिटर्न किया है, ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे को मेंटेन करनी पड़ेगी bill of entry wise. Clear sir, कितनी क्वांटिटी रिमेनिंग इन स्टॉक है according to bill of entries. Clear, ये सब मेरे को मेंटेन करना पड़ेगा। प्लस सर ध्यान देना बेटा, अगर कभी भी कोई गुड्स मैंने इंपोर्ट किया था और वो अगर मैंने इंपोर्ट किया 1 लाख यूनिट पर मेरे को रिसीव हुआ कितना, 80,000 यूनिट ही रिसीव हुआ, 20,000 शॉर्ट शॉर्ट रिसीव हुआ या नहीं रिसीव हुआ, तो ऐसे केस में मेरे को आईजीसीआर 2 फॉर्म भर के इमीडिएटली इंटीमेशन देना पड़ेगा डिपार्टमेंट को कि मेरे को इतना शॉर्ट क्वांटिटी रिसीव हुआ है। क्लियर, प्लस मेरे को एक ये रिकॉर्ड्स मेरे को मेंटेन करने करने, प्लस मेरे को मंथली स्टेटमेंट भी सबमिट करना पड़ेगा regarding utilization of this imported goods in form of GST in form number IGCR 3 by 10th of the next month. Plus sir अच्छा जितने जितने अमाउंट uh, मैं रिटर्न सबमिट करूंगा ये वाला स्टेटमेंट, तो उससे क्या होगा, जितना मैंने इंटेंट पर्पज के लिए यूज कर लिया होगा गुड्स को उतने अमाउंट से मेरा बॉन्ड क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, रीक्रेडिट हो जाएगा, मतलब वापस से रिचार्ज हो गया एक तरह से, क्योंकि इंटेंट पर्पज के लिए मैंने यूज कर लिया। पर अब सर मेरे को मंथ का इंतजार नहीं करना, उससे पहले ही मेरे को बॉन्ड अकाउंट को क्रेडिट करना है। तो ऐसे केस में मैं before the end of the month itself क्या कर सकता हूं, form number IGCR 3A fill करके सर वो स्टेटमेंट सबमिट कर सकता हूं कि मैंने इतने इतने गुड्स को यूज कर लिया, सो दैट मेरा बॉन्ड अकाउंट रिक्रेडिट हो जाएगा, सो दैट मेरे को उतना मार्जिन मेरे को मिल जाएगा to re to import further goods. Clear done. सरकार आइए रूल नंबर 7 बोलता है procedure for allowing imported goods for job worker. Sir अगर मेरे को कोई गुड्स जॉब वर्कर क्या भेजना, जॉब वर्कर का जॉब वर्कर का इंफॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी आईजीसीआर 1 के टाइम दे रखा है। क्लियर, मैं गुड्स भेज सकता हूं जॉब वर्कर क्या under the cover of invoice और ईवे बिल। क्लियर, या डिलीवरी चालान प्लस ईवे बिल के थ्रू मैं गुड्स भेज दूंगा उसको। प्लस सर उसके अंदर क्लियरली लिखूंगा गुड्स की क्वांटिटी क्या है, कौन से गुड्स मैं भेज रहा हूँ। प्लस मेरे को जो स्टॉक रिकॉर्ड मैंने अपडेट किया है, स्टॉक रिकॉर्ड जो मैंने मेंटेन किया उसमें भी अपडेट करना पड़ेगा। प्लस मंथली जो मैं स्टेटमेंट फाइल करता हूं उसमें भी अपडेट करना पड़ेगा। पर सर मैक्सिमम छह महीने के लिए गुड्स जॉब वर्कर के भेज सकता हूं, वापस मेरे को छह महीने में गुड्स रिसीव बैक हो जाना चाहिए। अगर आ, सर मैंने गुड्स जॉब वर्कर के भेजा तो मेरे को प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेंगे। अगर मैंने प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किए या कभी एस्टेब्लिश हो गया कोई गड़बड़ है तो importer shall be responsible. Plus job worker को बोल दिया क्या, you will maintain proper records regarding कितने गुड्स आपको रिसीव हुई, कितना आपने जॉब वर्क करके जॉब वर्क करके वापस से गुड्स रिटर्न कर दिए, सारे आपको रिकॉर्ड्स मेंटेन करना पड़ेंगे। कभी भी प्रॉपर ऑफिसर आपसे कोई इन्फॉर्मेशन मांगता है तो आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी, क्लियर। और जॉब वर्कर काम होने के बाद में आपको वापस वो गुड्स रिटर्न करने पड़ेंगे टू दी प्रिंसिपल। आइए रूल नंबर एट बोलता है क्या, procedure for allowing import goods for unit transfer. Same procedure जो जॉब वर्कर का था वो यहाँ पे भी बेटा कि जॉब वर्कर सॉरी मैं एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में गुड्स भेज रहा हूं तो मैं भेज सकता हूं under the cover of a delivery चालान और ईवे बिल या इनवॉइस के थ्रू मैं गुड्स भेजूंगा with e-way bill, clear. Plus सारे रिकॉर्ड्स मैं मेंटेन करूंगा, मंथली जो रिकॉर्ड्स मैं मेंटेन करता हूं उसमें अपडेट करूंगा बेटा, मंथली रिकॉर्ड जो मैं रिटर्न जो सबमिट करता हूं उसमें भी अपडेट करूंगा। प्लस सर उस यूनिट को प्रॉपर रिकॉर्ड्स मेंटेन करना पड़ेंगे, कभी भी प्रॉपर ऑफिसर इन्फॉर्मेशन मांगता है उसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। एंड सर जिस प्रोसेस के लिए मैंने गुड्स भेजा था वो प्रोसेस होने के बाद वो गुड्स वापस से प्रिंसिपल को, वो मेन यूनिट जो थी उसको रिटर्न करेंगे। फिर रूल नंबर नाइन बोलता है procedure for supplying imported goods to the end use recipient. जैसे फॉर एग्जांपल ड्रग इंपोर्ट किया, अब ड्रग्स का इंपोर्ट रेस्ट्रिक्टेड है, कोई इंपोर्ट नहीं कर सकता, पर मैंने दवाई मैन्युफैक्चर के लिए दवाई वो ड्रग्स इंपोर्ट किया वो अलाउड है, तो ऐसे केस में सर ये नोटिफिकेशन फॉलो करना पड़ेगा। अब ऐसे केस में मैंने इंपोर्ट तो कर लिया, आईएन नंबर मेरे को मिल गया था, उसके थ्रू मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब मैं जब एंड यूज रेसिपिएंट को सप्लाई करूंगा इन गुड्स को, I should supply this goods under the cover of invoice and e-way bill mentioning the description and quantity of the goods. And sir in case of supply of replenishment और export against supply the end use recipient shall maintain the, जिसको मैंने भेजा है goods, shall maintain the proper account of receipt of goods, कितना गुड्स रिसीव हुआ उसको मेंटेन करना पड़ेगा। कभी भी ऑफिसर इंफॉर्मेशन मांगता है उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा। And produce the relevant details to the importer for fulfilment fulfilment of the benefit under this notification. ये सारी इंफॉर्मेशन उसको इंपोर्टर को भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी कि मैंने ये गुड्स जो था इसके इस पर्पज के लिए काम में लिया। ओके, now re export और clearance of the unutilised और डिफेक्टिव गुड्स। दिल थाम के सुनना, बड़ा अच्छा पॉइंट है सर। जो गुड्स मैंने इंपोर्ट करी है तो सर जो नोटिफिकेशन के नोटिफिकेशन का मैंने बेनिफिट लिया उस नोटिफिकेशन में लिखा होगा कि इन गुड्स को आपको कितने टाइम पीरियड के अंदर यूज करना है, तो आपको उस टाइम में यूज करना पड़ेगा, या फिर नहीं मेंशन ऐसा कुछ भी तो सिक्स मंथ के अंदर इन गुड्स को यूज करना पड़ेगा, जिस दिन इंपोर्ट किया वहां से छह महीने में। और हाँ, कमीशन चाहे तो ये जो टाइम पीरियड दे रखा है, जो नोटिफिकेशन दिया वो टाइम पीरियड या छह महीने जो भी अगर टाइम पीरियड नहीं दे रखा तो उसको एक्सटेंड कर सकता है for a further period of three more month, अगर रीजनेबल रीजन था कि इन गुड्स को इस कारण से हम यूज नहीं कर पाए थे तो कमिश्नर एक्सटेंशन दे सकता है। पर अगर इस टाइम पीरियड के अंदर आप, आप यूज नहीं कर पा रहे हो तो ऐसे केस में या तो इन गुड्स को डोमेस्टिक मार्केट में बेच दो on payment of custom duty along with interest, या फिर इन गुड्स को री एक्सपोर्ट कर दो। और अगर आप मतलब goods were found to be found to be defective या एक्सेस क्वांटिटी में आ गया था जिसको आप यूज नहीं कर पाए छह महीने में, या डिफेक्टिव गुड्स थे, तो ऐसे केस में इनको आप री एक्सपोर्ट कर सकते हो या डोमेस्टिक मार्केट में बेच सकते हो। डोमेस्टिक मार्केट में अगर बेचा है तो जो EXEMPTION मिला था वो पे करना पड़ेगा विद इंटरेस्ट। जिस दिन से आपका कस्टम क्लियरेंस हुआ वहां से लेके सर जिस दिन आप पे करोगे कस्टम तब तक का इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा fifteen percent per annum simple interest. पर अगर आप री एक्सपोर्ट करो तो ध्यान देना, मान लो आपने गुड्स इंपोर्ट किया था वन सीआर में, तो री एक्सपोर्ट अगर आप कर रहे हो तो re export value should not be less than the value at which goods were imported. Goods एक करोड़ में इंपोर्ट किया तो मैक्सिमम वैल्यू एक करोड़, मिनिमम वैल्यू एक करोड़ होनी चाहिए री एक्सपोर्ट की। अच्छा, उसमें से 20 लाख के गुड्स आपने री एक्सपोर्ट किया तो मिनिमम वैल्यू 20 लाख होनी चाहिए बेटा। क्लियर? तो जितनी वैल्यू में गुड्स इंपोर्ट किए थे उसमें जितना क्वांटिटी आप री एक्सपोर्ट करो उसकी क्वांटिटी की जो वैल्यू होनी चाहिए, मिनिमम वैल्यू जितने में आपने इंपोर्ट किया वो वैल्यू मिनिमम होनी चाहिए फॉर री एक्सपोर्ट। Clear? Done. अब सर ध्यान देना बेटा, अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स इंपोर्ट किया था, बड़ा अच्छा पॉइंट है सर, इसका क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, पर आईसीएआई का जो सजेस्टेड आंसर का आंसर दे रखा है वो गलत है, ध्यान देना बेटा। सर अब आपने कोई कैपिटल गुड्स इंपोर्ट किया था using the benefit of these rules, अब वो कैपिटल गुड्स आपने यूज किया, पर यूज करने के बाद कुछ टाइम बाद आप उसको बेचते हो, तो ऐसे केस में सर जो आपने एग्जेम्पशन दिया था वो विड्रॉ होगा, पर पूरा विड्रॉ नहीं होगा। तो ऐसे केस में जो मशीन की वैल्यू थी, मान लो वन सीआर वाज द मशीन की वैल्यू, तो उस पर उसका आप डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकालना। डेप्रिशिएटेड वैल्यू कैसे निकलेगा बेटा? ये परसेंटेज ऑफ रिडक्शन दे रखा है आपको फोर परसेंट पर क्वार्टर या part of the quarter in the first year, second year में थ्री परसेंट, थर्ड ईयर में भी three percent, fourth year plus fifth year में two point five percent, two point five percent पर क्वार्टर या part of the quarter, and उसके बाद एवरी क्वार्टर में two percent per quarter is the percentage of reduction. Sir ये परसेंटेज से आप क्या करेंगे, मशीन की डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकालेंगे। डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकालने के बाद सर मान लो मशीन पर कस्टम रेट थी ट्वेंटी परसेंट, पर ये नोटिफिकेशन की वजह से आपने केवल पांच परसेंट ही कस्टम पे किया, मतलब आपने पंद्रह परसेंट का एग्जम्पशन क्लेम किया था, या हो सकता है फुल एग्जम्पशन था ट्वेंटी परसेंट था, चलो इस एग्जांपल में हमने पंद्रह परसेंट एग्जम्पशन लिया, तो सर मशीन की जो डेप्रिशिएटेड वैल्यू आएगी उस डेप्रिशिएटेड वैल्यू पे आपको पंद्रह परसेंट कस्टम पे करना पड़ेगा जो वैल्यू आएगी उस पर। क्लियर? Along with interest. अब इंटरेस्ट कब से, अब ध्यान देना बेटा, इंटरेस्ट कब से, जिस दिन हमने कस्टम क्लियरेंस करा तब से। अब जब कस्टम पे करोगे तब तक interest, simple interest number of days के से at the rate of fifteen percent per annum. पर सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये क्वार्टर जो काउंट करने कैसे करना है, पहली बात तो जीएसटी में जो क्वार्टर काउंटिंग होती है वैसे मत करना। आईसीएआई ने सजेस्टेड आंसर में यही गलती करी हुई है सरकार, कोई बात नहीं, वो भी फैकल्टी से गलती हो जाती है सर, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, कोई ब्लेम नहीं करने का किसी को सर, अपने को तो सही आंसर लिखना है और उसके मार्क्स आपको पूरे मिलेंगे, चिंता मत करना सर। अब क्वार्टर कैसे काउंट करना है, जिस दिन क्लियर हुआ था फॉर होम कंजम्पशन, जैसे फोर्टीन फेब को क्लियर हुआ तो फोर्टीन फेब से एक क्वार्टर तेरह मई को खत्म होगा साहब, बात खत्म। क्लियर? इस तरह से क्वार्टर काउंट करना है। और लास्ट क्वार्टर अगर होगा, अगर पार्ट ऑफ द क्वार्टर होगा तो उसको पूरा क्वार्टर मानने का। अच्छा, क्वार्टर कब से काउंट करने के, जिस दिन क्लियर किया तब से नहीं बेटा, पुट टू यूज से, ध्यान रखिएगा सर। मतलब क्वार्टर जो यहाँ पे कैपिटल गुड्स के केस में काउंट होता है वो जिस दिन आपने मशीन को पुट टू यूज किया, मान लो फोर्टीन फेब को आपने क्लियर किया फॉर होम कंजम्पशन, और सर आपने पुट टू यूज किया कब से, पच्चीस मार्च से, तो पच्चीस मार्च से क्वार्टर्स काउंट करेंगे सर। पच्चीस मार्च से एक क्वार्टर कब खत्म होगा बेटा, चौबीस जून को खत्म होगा बच्चों। This is how quarters will be counted. Clear? ये लॉ में लिखा है, मैंने नहीं बताया बेटा, यहाँ पे गलती हुआ है एग्जाम में आईसीएआई से, कोई बात नहीं सर। क्लियर? आईसीएआई की किसी फैकल्टी से सर। ओके सरकार, यहां तक बात समझे आप। अब ये कस्टम पे करेंगे अगर आप कैपिटल गुड्स बेचते हो तो। Now recovery of duty in certain cases, अगर सर आपने ये जो गुड्स है वो डोमेस्टिक मार्केट में बेच दी, भले कैपिटल गुड्स है नॉर्मल गुड्स हो, तो वो कस्टम आपको पे करना पड़ेगा अलॉन्ग विद इंटरेस्ट। नहीं पे किया तो आपसे रिकवरी करेंगे, और अगर आप पे नहीं करते तो आपने बॉन्ड साइन किया था बेटा, वो बॉन्ड को एग्जीक्यूट करेंगे, जो सिक्योरिटी श्योरिटी दे रखा है उसको हम रियलाइज करेंगे और उसके अकॉर्डिंग रिकवरी प्रोसेसिंग आपके अगेंस्ट शुरू हो जाएगा। क्लियर? डन सर। और हाँ, अगर जॉब वर्कर ने कोई कांड किया तो उसके लिए इंपोर्टर शैल बी रेस्पॉन्सिबल। मतलब अगर आपने जो गुड्स जॉब वर्कर क्या भेजा वहां से कोई गड़बड़ हो गया sir, goods were not found, या आप वहां से कुछ गुड्स गायब हो गया सर, मिसयूज हो गया, तो ऐसे केस में importer shall be responsible for all those goods, उस पर custom with interest, custom with interest importer को पे करना पड़ेगा बेटा, हाँ है ना भाई, डन। और सर अगर कोई भी रूल्स का आप कॉन्ट्रावेंशन करते हो, प्रोविजंस कॉन्ट्रावेंशन करते हो, तो ऐसे केस में दो लाख तक का पेनल्टी इंपोर्टर पर लग सकता है या जो भी पर्सन कॉन्ट्रावेन कर रहा है उस पर लग सकता है। भारत माता की जय। अब सर यहाँ पे दे रखा है क्या, किसको कितना बॉन्ड देना है, कितना सिक्योरिटी देना है, उसके लिए एक सर्कुलर दे रखा है कि किसको कितना बॉन्ड या बैंक गारंटी देना है या सिक्योरिटी या श्योरिटी देना है बेटा, ठीक है, कोई खास बात नहीं, इसका एक रीड करना आपको। आइए refunds, interest thereon and other provisions under customs. Sir doctrine of unjust enrichment, GST हो, customs हो, एक्साइज हो, सर्विस टैक्स हो, वेट हो, sir refund shall be allowed only to the person who is borne the burden of extra duty. And sir in case of customs, indirect tax में हमेशा प्रिजम्पशन लिया होता है कि burden is always shifted to the customer sir, इसलिए refund will be granted to the customer and normally customer refund के लिए आता नहीं है बच्चा, इसलिए this amount is by default credited to the consumer welfare fund. पर अगर आप ये प्रूव कर दो कि you are an exception to the doctrine of unjust enrichment, आपने ही बर्डन बोन किया, आपने आगे बर्डन शिफ्ट नहीं किया, तो ऐसे केस में आपको रिफंड मिल जाएगा। अब कस्टम के केस में किस किस केस में रिफंड मिलता है, कैसे मिलता है, वो बात कर लेते हैं हम। सबसे पहली बात सर, रिफंड की जो एप्लीकेशन देनी है आपकी जुरिस्डिक्शनल एसीडीसी को देनी है। सर रिफंड की एप्लीकेशन कौन देगा, जिसने बर्डन बोन किया है सर वो रिफंड के लिए अप्लाई करेगा। अगर सौ रुपए से कम का रिफंड है तो अप्लाई मत करना भाइयों, सौ रुपए से कम का रिफंड है तो रिफंड नहीं देंगे, क्लियर। अब सर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको अटैच करने पड़ेंगे। सबसे पहली बात सर, हमेशा जीएसटी हो या कस्टम हो, हमेशा ध्यान रखना रिफंड के केस में हमेशा दो तरह के डॉक्यूमेंट अटैच करना पड़ता है। फर्स्ट, इस पर्टिकुलर केस में रिफंड बनता है, और सेकंड केस, सेकंड डॉक्यूमेंट आपको अटैच करना पड़ेंगे ये प्रूव करने के लिए वो बर्डन, बर्डन आपने बोन किया। रिफंड तो बनता हो तो ठीक है, पर साथ में ये भी तो प्रूव करना पड़ेगा कि उसका बर्डन आपने बोन किया है, क्लियर। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको अटैच करना पड़ेंगे। अच्छा, आपने ये प्रूव कर दिया कि रिफंड बनता है, पर आप ये प्रूव नहीं कर पाए कि बर्डन आपने बोन किया, तो this amount will be credited to the consumer welfare fund. अब time limit to claim the refund कितना है बेटा, वन ईयर। जीएसटी में दो साल का टाइम दे रखा है बेटा। और अगर ड्यूटी आपने अंडर प्रोटेस्ट पे करी हुई तो ऐसे केस में वन ईयर का टाइम लिमिट अप्लाई नहीं होता। वन ईयर कब से, रिलेवेंट डेट से। रिलेवेंट डेट क्या होता है बेटा सर, अगर person other than importer claim करा तो जिसने उसने परचेज किया गुड्स वहां से वन ईयर। देन अगर किसी जजमेंट की वजह से रिफंड बन रहा है, जजमेंट या ऑर्डर या डिक्री की वजह से, तो ऐसे केस में जिस दिन वो जजमेंट आया, ऑर्डर आया, डिक्री आया, वहां से वन ईयर काउंट किया जाता है। अगर ड्यूटी प्रोविजनली असेस हुई थी, बाद में फाइनल असेसमेंट हुआ, प्रोविजनल असेसमेंट था थाउजेंड में, फाइनल असेसमेंट हुआ कितने में, सात सौ में, तो जिस दिन फाइनल असेसमेंट होने के बाद ड्यूटी का एडजस्टमेंट हुआ, तीन सौ का रिफंड जो मिलेगा वो ड्यूटी का एडजस्टमेंट होने, एडजस्टमेंट होने के एक साल के अंदर आपको रिफंड के लिए अप्लाई करना है। देन अगर कोई स्पेशल ऑर्डर के थ्रू कोई गुड्स एग्जेम्प्ट हुआ तो जिस दिन वो ऑर्डर इशू हुआ वहां से एक साल, और in any other case date of payment of such duty और इंटरेस्ट, पेमेंट ऑफ ड्यूटी और इंटरेस्ट, वहां से एक साल के अंदर आपको रिफंड के लिए अप्लाई करना है। Now sir what are the circumstances जहां रिफंड मिलेगा, मतलब what are the exception to the doctrine of unjust enrichment, मतलब वो लिस्ट of cases जिन केस में रिफंड अलाउ होता है under customs. First, if the importer और exporter has not passed on the incidence of such duty और इंटरेस्ट टू any other person, खुद ने बर्डन बोन किया। सेकंड सर, किसी इंडिविजुअल ने अपने पर्सनल यूज के लिए कोई गुड्स इंपोर्ट किया तो ऑब्वियसली उसने बर्डन शिफ्ट नहीं किया होगा। नेक्स्ट, बायर जो था वो आ गया रिफंड लेने के लिए, मैंने इंपोर्ट किया, मैंने आपको गुड्स बेचा, आप बायर थे बेटा, आपने प्रूव कर दिया कि मैंने ही कस्टम पे किया, मैंने बर्डन बोन किया और मैंने आगे शिफ्ट नहीं किया। Then duty drawback under section number 74, 75, then export duty under section number 26। Sir ये रहा सेक्शन नंबर 26 दे रखा है, वैसे मैंने आपको ऑलरेडी चैप्टर नंबर 26 में पढ़ा दिया है कि अगर कोई गुड्स आपने एक्सपोर्ट किया, बता भी देता हूं यहाँ पे मैं, अगर आपने कोई गुड्स एक्सपोर्ट किया तो और एक्सपोर्ट करने पे आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करी और वो गुड्स अगर रिटर्न हो गया विद इन 1 ईयर, तो ऐसे केस में सर उस गुड्स के एक्सपोर्ट पे जो आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करी थी उसका आपको रिफंड मिल जाएगा और रिफंड के लिए विद इन 6 मंथ आपको अप्लाई करना पड़ेगा। Clear, done sir. Then sir अगर आपने Uh, सर ऐसी class applicant, class of applicant जो, जो गवर्नमेंट नोटिफाई कर दिया, जहां गवर्नमेंट ने ऑलरेडी डिसाइड कर रखा है कि ये लोग बर्डन शिफ्ट नहीं करते हैं, इनको रिफंड मिलना चाहिए, तो वो एप्लीकेंट हो तो ऐसे केस में रिफंड मिल जाएगा। And last sir, self assessment के केस में अगर असेसी ने सेल्फ असेसमेंट किया, बिल ऑफ एंट्री फाइल किया, अब ऐसे केस में आपको पता है सेल्फ असेसमेंट करते वक्त आपको खुद को ही टैक्स का अमाउंट पे करना पड़ता है उसी दिन। अब बाद में मान लो ड्यूटी का अमाउंट रीअसेस हुआ और कस्टम का अमाउंट कम बना बेटा, तो ऐसे केस में आपको रिफंड मिलेगा और एक्सेस अमाउंट ऑफ ड्यूटी का आपको रिफंड मिल जाएगा in case of self assess bill of entry या in case of reassessment. Clear? जो आपने एक्चुअली पे किया है वो ज्यादा था और एक्चुअली जो आपको पे करना था वो कम था, तो ऐसे केस में एक्सेस अमाउंट का आपको रिफंड मिल जाएगा। Clear, done. Rule section number 27 A बोलता है इंटरेस्ट ऑन डिलेड रिफंड। आपने रिफंड के लिए अप्लाई किया sir, valid application for refund थी, आपको रिफंड बनता है, you are, you have proved कि आपने you are exception to the doctrine of unjust enrichment, document वगैरह सारा सबमिट कर दिए। जिस दिन आपने रिफंड के लिए अप्लाई किया उसके 3 महीने में रिफंड नहीं मिला, तो ऐसे केस में 3 महीने बाद वाले पीरियड के लिए you will get the interest at the rate of sir 6% per annum simple interest number of days के हिसाब से बेटा, ठीक है सर। ध्यान देना, ड्यूटी ड्रॉबैक में 1 महीने का वक्त मिलता है डिपार्टमेंट को, यहाँ 3 महीने का वक्त है नॉर्मली। सर सेक्शन नंबर 28 बोलता है presumption that incidence of duty is passed on to the buyer. हमेशा सर इनडायरेक्ट टैक्स में प्रिजम्पशन लिया हुआ है कि बर्डन तो हमेशा शिफ्ट किया हुआ है, इसलिए आपको प्रूव करना पड़ेगा कि बर्डन आपने शिफ्ट किया, आपने बोन किया, आपने शिफ्ट नहीं किया। Section number 12C and 12D of the central excise act, consumer welfare fund. Sir government एक फंड बना रखा है कंज्यूमर वेलफेयर फंड, जो भी रिफंड का अमाउंट होता है इस अमाउंट इस अकाउंट में क्रेडिट कर देते हैं and this account is used for welfare of the consumers. Sir इस अकाउंट में कौन कौन से अमाउंट जाएंगे बेटा? सबसे पहली बात ड्यूटी ऑफ एक्साइज और customs और amount of service tax which are to be refunded. Sir और डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट में असेसी प्रूव नहीं कर पाए कि उसने बर्डन बोन किया, तो ऐसे केस में अमाउंट यहाँ क्रेडिट कर देंगे। प्लस अगर कोई ये फंड कलेक्ट हुआ, इससे कोई इन्वेस्टमेंट किया, उससे कोई इनकम हुई, वो भी इसी फंड में जाएगी। Plus any other amount which may be not received by government for this purpose, वो भी इस अकाउंट में जाएगी बच्चा। Clear? And sir next sir section number twenty eight C, price of the goods to indicate the amount of duty paid thereon. अगर आपने कभी भी कस्टमर से टैक्स कलेक्ट किया तो इसमें आपको हमेशा प्राइस ऑफ द गुड्स के साथ साथ टैक्स का अमाउंट अलग से इंडिकेट करना पड़ेगा। आइए sir last topic section 99 A audit. Sir ये customs डिपार्टमेंट की इंटरनल ऑडिट है बेटा। सर द प्रॉपर ऑफिसर में carry out audit of assessment of imported goods और एक्सपोर्ट गुड्स और ऑफ द ऑडिटी।
under this act either in his own office or in the premises of the auditee in such manner as may be prescribed. और प्रिस्क्राइब किया है customs ऑडिट रेगुलेशंस 2018 के थ्रू। और बोल दिया क्या सर ऑडिट का मतलब क्या, ध्यान से सुनना सर, डिपार्टमेंट की ऑडिट चल रही है बेटा, ये डिपार्टमेंट ऑडिट कैसे करता है सर, जैसे हम लोग ऑडिट करते हैं ना क्लाइंट की, वैसे ही audit includes examination, verification of declaration, record, entry, document, import और export licence, authorization, script, duty credit scripts, certificate, permission etcetera, books of account, test or analysis report and any other document relating to imported goods or export goods or dutiable goods, and may include inspection of sample and goods if such sample or goods are available and wherever necessary draw of the sample, sample draw करके टेस्टिंग के लिए भेज सकते हैं बच्चा। अच्छा ऑडिट बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगता है पॉइंट सर, किस किस का ऑडिट कर सकते हैं बेटा ये लोग? Sir auditee means a person who is subject to an audit under section 99A of this act and includes an importer, exporter, custodian approved under section number 45 or a licensee of the warehouse or any other person concerned directly or indirectly in clearing, forwarding, stocking, carrying, selling or purchasing of the imported goods or export goods or dutiable goods. वो सारे लोगों की ऑडिट डिपार्टमेंट कर सकता है। बड़ा शानदार पॉइंट है बेटा ये। सर अब यहाँ पे ऑडिट करने डिपार्टमेंट आएगा तब सर आपको डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे। डिपार्टमेंट आपको एक एडवांस में नोटिस देगा, एटलीस्ट 15 डेज एडवांस में नोटिस देगा, और आपको sir minimum period of 5 years के लिए डॉक्यूमेंट्स रिकॉर्ड्स वगैरह प्रिजर्व रखने पड़ते हैं और वो आपको प्रोवाइड करना पड़ेंगे अगर वो मांगते हैं तो। Sir selection of the auditee, sir वो कैसे सेलेक्ट करते हैं बेटा? अकॉर्डिंग टू दी सर उनका सॉफ्टवेयर जो बना है risk evaluation, risk based on risk evaluation through appropriate selectivity criteria through वो सेलेक्ट करते हैं। सर कोई एबनॉर्मल ट्रांजैक्शन दिखते हैं उनको, उस तरह से वो सेलेक्ट करते हैं और अकॉर्डिंगली ऑडिटी को नोटिस जाता है बेटा। अब मैनर ऑफ कंडक्टिंग ऑडिट क्या है सर? सबसे पहली बात, या तो डिपार्टमेंट के ऑफिसर अपने खुद के ऑफिस में करेंगे या आपकी प्रीमाइसेस पे आके ऑडिट करेंगे। एटलीस्ट 15 डेज एडवांस में आपको इंटीमेशन दिया जाएगा। ये कोई रेड नहीं मार रहे बेटा, सर्च नहीं कर रहे, clear sir. At least 15 days notice advance notice आपको दिया जाएगा, बताएंगे आपको कि हम इस इस पीरियड का ऑडिट करेंगे, ये चेक करेंगे, आप ये डॉक्यूमेंट रेडी रखिएगा। सर अब ऐसे केस में अब डिपार्टमेंट जब चेक करने आता है तब ऐसे केस में सर आपको सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रोवाइड करने पड़ेंगे, रिकॉर्ड्स वगैरह प्रोवाइड करना पड़ेंगे, सिस्टम का एक्सेस प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर गुड्स वेरीफाई करना हो वो गुड्स भी चेक कर सकते हैं, एंड उनको अगर सैंपल ड्रॉ करना है सैंपल भी ड्रॉ कर सकते हैं। एंड सर आपने सर डिपार्टमेंट कोऑपरेट किया, डिपार्टमेंट ऑडिट किया, ऑडिट में कुछ ऑडिट फाइंडिंग्स उनको मिले, सर अगर आप उससे एग्री करते हो और अगर मान लो सर उसमें लगता है कुछ टैक्स वगैरह बनता है तो आप वॉलंटरीली पे कर सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, डिपार्टमेंट उस टाइम रिकवरी नहीं करेगा बेटा। अगर आउटकम ऑफ द ऑडिट ये है कि टैक्स रिकवरी बनता है, टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह, ड्यूटी इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह बनता है, तो ऐसे केस में डायरेक्ट वहां रिकवरी नहीं होती। अगर एसएससी एक्सेप्ट करता है वो पे करता है, अलग बात है बेटा, otherwise sir normal show cause notice वगैरह आपको बाद में इशू किए जाएंगे for this for the amount which is recoverable from you. Clear. अब सर ये ऑडिट इनको कंप्लीट करना पड़ेगा विद इन 30 डेज, जिस दिन शुरू किया वहां से 30 दिन के अंदर ऑडिट कंप्लीट करना पड़ेगा। पर कमिश्नर को लगता है अगर ऑफिसर को टाइम ज्यादा लग रहा है और तो वो कमिश्नर से परमिशन ले सकते हैं और commissioner can extend this time for further thirty more years, thirty more days. भाई तीस साल नहीं तीस दिन, तो तीस दिन से साठ दिन, क्लियर। नॉर्मली तीस दिन तक टाइम दे रखा है ऑडिट पूरा करने का, पर इसको बढ़ा के साठ दिन भी कर सकते हैं, clear, done. Now assistance of professional, sir अगर मान लो ऑडिट करते वक्त प्रॉपर ऑफिसर लगता है कि किसी आउटसाइड एक्सपर्ट की हमको हेल्प चाहिए, जैसे लेबोरेटरी एक्सपर्ट की हेल्प चाहिए हमको या चार्टर्ड अकाउंटेंट कॉस्ट अकाउंटेंट की हेल्प चाहिए, तो ऐसे केस में sir previous approval of commissioner लेके वो सर एक्सटर्नल पार्टी की हेल्प ले सकते हैं, प्रोफेशनल्स की हेल्प ले सकते हैं during the audit. And sir last, any auditee who contravenes any of the provisions of this regulation shall be liable to a penalty which may extend to rupees 50,000। इसी के साथ भारत माता की जय। और सर ये टॉपिक भी खत्म होता है अब, और सर इसी के साथ कस्टम का रिवीजन भी खत्म होता है अब। आई होप ये पूरा GST प्लस customs का जो रिवीजन सीरीज था, हर एक चैप्टर आपके इन पे रिवाइज हुआ, शायद मजा आया, शायद भारत माता की जय हुई। और सर ध्यान रखना, this is the time to prove yourself. मैंने बहुत सारे LECTURES में कोशिश की, आपको बोला सो दैट आपके माइंड में फिट हो जाए कि अपना टाइम आएगा नहीं, अपना टाइम आ गया है, लगा दो अपना पूरा दम। एंड सर अगर ये LECTURES ने आपको हेल्प किया हो तो बस दुआओं में याद रखना। एंड कमेंट बॉक्स में भारत माता की जय, माहौल जबरदस्त शानदार का मैं इंतजार करूंगा। एंड शेयर कर दीजिए इन सारे LECTURES को अपने सारे दोस्तों के साथ में, सारे CA, CS, CMA final के स्टूडेंट्स के साथ में, सो दैट सबको इसका मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाए। All the best guys, we all are with you. हम हमारी प्रेयर्स आपके लिए कर रहे हैं सर। आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंड्स, आपके लव्ड वंस जो आपको चाहते हैं वो आपको बहुत सर दिल से दुआ दे रहे हैं। आप अच्छे से पढ़ाई करिए सर, अपना पूरा फोकस पढ़ाई पे लगाइए। एंड सर बस अगर आपने अपना हंड्रेड परसेंट लगा दिया तो ऊपर वाला देख रहा है सर, सफलता आपको मिलेगी, माहौल जबरदस्त शानदार बनेगा। All the best guys, love you lot and मिलते हैं एक दिन एग्जाम के बाद कभी। ऑल द बेस्ट, माहौल, बाय बाय।